नमस्कार, आप देख रहे हैं C W B Hindi news. Baba Mastnath मठ में आज से तीन दिवसीय मेले का आगाज होगा। इसके लिए सभी तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। आकर्षक लाइटों से सजे मठ की छटा देखते ही बनती है। तेईस नवंबर तक चलने वाले मेले में देश विदेश से लाखों श्रद्धालु आकर माथा टेकेंगे, बाबा मस्तनाथ के यहाँ दर्शन करेंगे और आस्था के साथ मन्नतें मांगेंगे। मेले में मनोरंजन व खान पान का पूरा प्रबंध है। तरह तरह के झूले व खाने पीने के अनेक स्टॉल लगाए गए हैं। कोरोना महामारी के चलते श्रद्धालु मास्क लगाकर आएं और सैनिटाइजर भी साथ रखें। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल प्रदेश के हर जिले, खंड और ग्राम का समग्र विकास सुनिश्चित करते हुए तेरह सौ सत्तर करोड़ रुपए की विभिन्न विकास परियोजनाएं राज्य को समर्पित करेंगे। सरकारी प्रवक्ता ने इस संबंध में जानकारी देते हुए बताया कि मुख्यमंत्री इक्कीस मार्च यानी आज चंडीगढ़ से राज्य स्तरीय कार्यक्रम से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से विभिन्न विभागों की एक सौ उनसठ परियोजनाओं का उद्घाटन व शिलान्यास करेंगे। प्रवक्ता ने बताया कि मुख्यमंत्री एक सौ उनसठ परियोजनाओं में से आठ सौ सतानवे करोड़ रुपए की लागत की अस्सी परियोजनाओं का शिलान्यास और चार सौ बहत्तर करोड़ रुपए की लागत की उन्यासी परियोजनाओं का उद्घाटन करेंगे। सहकारिता मंत्री डॉक्टर बनवारी लाल ने कहा कि रेवाड़ी के गांव माजरा में बनने वाले अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान यानी एम्स के निर्माण का रास्ता अब साफ हो गया है। उन्होंने कहा कि माजरा गांव के लोगों ने एम्स निर्माण के लिए आवश्यक भूमि पोर्टल पर अपलोड कर दी है। इसके लिए वे लोग बधाई के पात्र हैं जिन्होंने एम्स जैसे प्रोजेक्ट के लिए भूमि प्रदान की है। यह जानकारी उन्होंने रेवाड़ी में एम्स के निर्माण को लेकर हुई बैठक में दी। उन्होंने कहा कि माजरा गाँव के लोग मुआवजे को लेकर केंद्रीय मंत्री राव इंद्रजीत सिंह से मिले थे और मुआवजे व एस सी ओ पर सहमति बन गई है। डॉक्टर बनवारी लाल ने कहा कि एम्स के निर्माण के बाद माजरा गांव का नाम देश भर में जाना जाएगा। सहकारिता मंत्री डॉक्टर बनवारी लाल ने मुख्यमंत्री मनोहर लाल व केंद्रीय मंत्री राव इंद्रजीत सिंह का इस क्षेत्र में एम्स निर्माण के लिए आभार व्यक्त करते हुए बताया कि इसके लिए अब माजरा गांव के लोगों ने जो पहल की है उसकी जितनी सराहना की जाए वह कम है। उन्होंने कहा कि एम्स के निर्माण से रेवाड़ी, महेंद्रगढ़, चरखी दादरी, भिवानी, झुंझुनू व अलवर जिला के लोगों को लाभ मिलेगा। नारनौल से नांगल चौधरी क्षेत्र के ग्रामीणों को राहत प्रदान करने वाली खुशखबरी है। जन स्वास्थ्य एवं अभियांत्रिकी विभाग की ओर से एक सौ बाईस गांव में घर घर पानी पहुंचाने के लिए एक महत्वाकांक्षी योजना तैयार कर उस पर कार्य करना शुरू कर दिया गया है। इस मेगा वाटर प्रोजेक्ट के लिए हरियाणा सरकार ने करीब एक सौ चौदह करोड़ रुपए मंजूर किए हैं और विभाग ने टेंडर अलॉट कर निर्माण कार्य शुरू कर दिया है। अब दिन ब दिन आबादी एवं पानी की जरूरत बढ़ने से नहरी पानी की मात्रा बढ़ाने की भी आवश्यकता महसूस की जा रही है। इसी को मद्देनजर रखते हुए विभाग ने वर्ष दो हजार पैंतीस को लक्ष्य मानकर योजना तैयार की और अब जन स्वास्थ्य विभाग ने उक्त एक सौ बाईस गांव में पर्याप्त पेयजल पहुंचाने के लिए कार्य योजना पर अमल करना शुरू कर दिया है। जन स्वास्थ्य विभाग उक्त गांव में पेयजल आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए ग्रामीण क्षेत्र में ढाई ढाई करोड़ रुपए की लागत से दस जगहों पर वाटर टैंक तैयार करवाएगा। उक्त गांव तक नहरी पानी पहुंचाने के लिए विभाग की ओर से गांव-गांव में पानी की लाइनें बिछाई जाएंगी। यह लाइनें गांव की फिरनियों में लाइनें डाली जाएंगी, जिससे गली में रह रहे अपने घर के लिए नल का कनेक्शन ले सकेंगे।
शिक्षा विभाग ने तीसरी से आठवीं कक्षा तक की परीक्षा छब्बीस मार्च से कराए जाने का ऐलान कर दिया है। पहली व दूसरी कक्षा को छोड़कर बाकी तीसरी से लेकर आठवीं कक्षा तक के बच्चों की परीक्षा ऑनलाइन अवसर ऐप के माध्यम से कराई जाएंगी। शिक्षा विभाग ने बच्चों को उक्त परीक्षा कराए जाने का समय सुबह पाँच बजे से लेकर रात बारह बजे तक का दिया है। उक्त परीक्षा ऑनलाइन अवसर ऐप पर ही होगी। इस वक्त सर्वर बिजी नहीं होता है और बच्चे का दिमाग भी फ्रेश होता है। शिक्षा विभाग ने भेजे निर्देशों में कहा है कि तीसरी कक्षा से लेकर आठवीं कक्षा तक के बच्चों के लिए सुबह पाँच बजे पोर्टल को खोल दिया जाएगा। पोर्टल रात बारह बजे बंद कर दिया जाएगा। इस दौरान बच्चे किसी भी वक्त अपनी क्लास का प्रश्न पत्र डाउनलोड करके हल कर सकेगा। किसानों और पशुपालकों की कमाई बढ़ाने की कवायद में लगी हरियाणा सरकार अब गायों भैंसों की तर्ज पर बकरियों के लिए भी कृत्रिम गर्भाधान यानी आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन सेवाओं का विस्तार करेगी। इसके तहत कृत्रिम गर्भाधान के जरिए बकरियों को नस्ल सुधारने और लुप्त होती प्रजातियों को बचाने पर फोकस रहेगा। हरियाणा में दूध की उपलब्धता ग्यारह सौ बयालीस ग्राम प्रति व्यक्ति रोजाना है, जो कि राष्ट्रीय औसत तीन सौ चौरानवे ग्राम के मुकाबले काफी अधिक है। दुग्ध उत्पादन को बढ़ाने में अहम बकरियों की नस्ल सुधारने के लिए लोहारू में बकरी प्रजनन केंद्र यानी गोट ब्रीडिंग सेंटर स्थापित किया जाएगा। भिवानी के गांव सेरला में एक लघु दुग्ध संयंत्र भी बनाया जाएगा। अमिताभ बच्चन को शुक्रवार को International Federation of Film Archive यानी एफ I A F का अवार्ड दिया गया था। यह अवार्ड उन्हें फिल्म संरक्षण के काम को बढ़ावा देने के लिए मिला है। अब अमिताभ ने खुद सोशल मीडिया पर अवार्ड सेरेमनी से अपनी कुछ फोटोज फैंस के साथ शेयर की हैं। इन फोटोज में अमिताभ अवार्ड लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। साथ ही उन्होंने इस सम्मान के लिए एफ I A F यानी American film producer director Martin Scorsese और फिल्म लेखक क्रिस्टोफर नोलन का भी धन्यवाद किया है। एंटीलिया केस में नया खुलासा, मुंबई के पूर्व पुलिस कमिश्नर परमजीत सिंह का बड़ा आरोप। महाराष्ट्र के गृह मंत्री अनिल देशमुख ने सचिन वझे से हर महीने सौ करोड़ रुपए मांगे थे। मुंबई पुलिस के पूर्व कमिश्नर परमजीत सिंह ने महाराष्ट्र के गृह मंत्री अनिल देशमुख पर कई गंभीर आरोप लगाए हैं। उन्होंने कहा है कि सचिन वझे को गृह मंत्री अनिल देशमुख का संरक्षण था और उन्होंने वझे से हर महीने सौ करोड़ रुपए जमा करने को कहा था। इन सब शिकायतों को लेकर परमबीर सिंह ने उद्धव ठाकरे को एक चिट्ठी भी लिखी थी। परमबीर सिंह ने चिट्ठी में यह भी कहा कि अपने गलत कामों को छुपाने के लिए मुझे बलि का बकरा बनाया गया है। उधर गृह मंत्री अनिल देशमुख ने सभी आरोपों से इनकार करते हुए कहा है कि परमबीर सिंह खुद को बचाने के लिए उन पर आरोप लगा रहे हैं। उन्होंने परमबीर के खिलाफ मानहानि का दावा ठोकने की भी बात कही है। दूसरी तरफ भाजपा नेता और पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने उनसे इस्तीफा मांगा है। कांग्रेस नेता राशिद अल्वी और मनसे नेता राज ठाकरे ने भी गृह मंत्री अनिल देशमुख से इस्तीफा मांगा है। भारत ने तीन दो से जीती टी ट्वेंटी सीरीज। दो साल से अजेय टीम इंडिया ने लगातार छठी सीरीज जीती। इंग्लैंड नौ साल से भारत में नहीं जीत सका। भारतीय टीम ने इंग्लैंड को आखिरी और निर्णायक टी ट्वेंटी में छत्तीस रन से हरा दिया। इसी के साथ पांच टी ट्वेंटी की सीरीज तीन दो से अपने नाम कर ली। दो साल से अजेय टीम इंडिया ने लगातार छठी सीरीज जीती है। वहीं इंग्लैंड टीम नौ साल से भारतीय जमीन पर कोई द्विपक्षीय टी ट्वेंटी सीरीज नहीं जीत सकी है। इससे पहले उसने टीम इंडिया को अक्टूबर दो हजार ग्यारह में शिकस्त दी थी। तब दोनों टीम के बीच एक ही मैच की सीरीज खेली गई थी।
पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान और उनकी पत्नी बुशरा बीबी की कोरोना रिपोर्ट शनिवार को पॉजिटिव आई है। दोनों घर पर ही सेल्फ आइसोलेशन में हैं। पाकिस्तान के स्वास्थ्य मंत्री फैसल सुल्तान ने सोशल मीडिया पर यह जानकारी दी। इसके बाद भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोशल मीडिया के जरिए इमरान के जल्द स्वस्थ होने की कामना की है। इमरान ने अठारह मार्च को ही चीन की कोरोना वैक्सीन सिनोफार्म की पहली डोज लगवाई थी। पाकिस्तान में फिलहाल यही एक वैक्सीन उपलब्ध है जिसके पांच लाख डोज चीन ने उसे डोनेट किए थे। वहीं ब्राजील में हालात बुरे होते जा रहे हैं। यहाँ पिछले पांच दिनों में तीन दशमलव नौ तीन लाख नए मामले सामने आ चुके हैं। पच्चीस अप्रैल को ही होगी रीट परीक्षा। बोर्ड अध्यक्ष डॉक्टर जारोली ने कहा, पच्चीस अप्रैल के पहले और बाद में कोई भी रविवार परीक्षा के लिए खाली नहीं, जल्द फाइनल होंगे परीक्षा केंद्र। राजस्थान अध्यापक पात्रता परीक्षा यानी रीट पच्चीस अप्रैल को ही होगी। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष डॉक्टर डी पी जारोली ने स्पष्ट कर दिया है। उन्होंने कहा है कि पच्चीस अप्रैल को तय कार्यक्रम पर ही रीट का आयोजन होगा, क्योंकि इससे पहले और बाद में कोई भी रविवार परीक्षा के लिए खाली नहीं है। हर रविवार को विभिन्न भर्ती की एजेंसियों की परीक्षाएं हैं। वहीं मई में केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड और राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की मुख्य परीक्षाएं आयोजित होंगी, जबकि जून में ही रीट के लिए कोई रविवार खाली नजर नहीं आ रहा है। ऐसे में बोर्ड के पास रीट का आयोजन पच्चीस अप्रैल को कराने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी एस एस सी की एम टी एस भर्ती दो हज़ार बीस के लिए आवेदन प्रक्रिया आज यानी इक्कीस मार्च को खत्म हो जाएगी। ऐसे में जिन कैंडिडेट्स ने अभी तक इन पदों के लिए आवेदन नहीं किया है वे आयोग की official website S S C dot N I C dot in के जरिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। इन पदों के लिए आवेदन करने वाले कैंडिडेट्स दसवीं पास होने चाहिए। इन पदों के लिए आवेदन करने वाले कैंडिडेट्स की उम्र अठारह साल से लेकर पच्चीस साल के बीच तय की गई है।